हरे कृष्णा। तो श्री रामचंद्र जी का जन्म होता है दशरथ महाराज के यहाँ ना, वो पिता है उनके दशरथ। दशरथ का क्या मतलब है? दश रथ मतलब उनके पास इतनी शक्ति है कि दस महारथियों को एक साथ वो हैंडल कर सकते थे। दशरथ का एक और मतलब ही है, क्या कर सकते, दसों दिशाओं में वो आक्रमण कर सकते थे, दसों दिशाओं को कंट्रोल कर सकते थे। दशरथ का एक और मतलब भी है कि दसों इंद्रियों पे उनका कंट्रोल था, रेगुलेट कर सकते थे अपनी इंद्रियों को। तो दशरथ महाराज के पास बहुत कुछ था, क्या कुछ नहीं था। उनकी तीन प्रमुख पत्नियां बताई गई हैं, कौशल्या, सुमित्रा और केकई। मगर केवल तीन नहीं थी, कितनी पत्नियां थी उनकी? साढ़े तीन सौ पत्नियां थी। कितनी? थ्री फिफ्टी वाइफ्स। अब ये कौन सी मर्यादा है, है ना? मगर वो त्रेता युग था, कलयुग में एक पत्नी व्रत है, मगर उस समय आ, आ, लोग विवाह करते थे, राजा विवाह करते थे, कोई इतनी सारी पत्नियों को वो हैंडल कर पाते थे। मगर बता दें कि इसके पीछे एक रीजन है, सर्कमस्टेंशियल रीजन है। क्यों? क्योंकि उस समय परशुराम जी वो घूम रहे थे हर जगह, किसकी? अपने आ, एक अग्नि में वो जल रहे थे, एनवी के अग्नि में, है ना। वो रिवेंज लेना चाहते थे, एवेंज करना चाहते थे सारे क्षत्रियों से, सबको मारना चाहते थे, क्योंकि उनके खानदान में कुछ ऐसा हुआ था। तो वो आग बबूला थे कि सारे क्षत्रिय क्षत्रियों को उजाड़ दूंगा मैं, खत्म कर दूंगा। मगर एक उसमें एक्सेप्शन था कि जो बेचारा शादी के मंडप में बैठा होगा उसको नहीं मारेंगे। क्यों नहीं मारेंगे? क्योंकि पहले ही मर रहा है बेचारा ना, स्वाभाविक रूप से मरने जा रहा है वो ना, अपना गुलाम बनने जा रहा है ना, दास बनने जा रहा है, तो फिर उसको क्या मारेंगे वो, तो वहां मारते नहीं थे। तो जैसे ही पता लगता था यहाँ पे अयोध्या में दशरथ महाराज को कि परशुराम जी आ रहे हैं क्षत्रियों का वध करने के लिए, तो यहाँ पे फिर कार्ड छपते थे ना, मंडप सजता था, शहनाइयाँ बजती थी ना, और उसके बीच में दशरथ महाराज को घोड़े पे बिठा लेते थे और उनकी जो बारात है निकल पड़ती थी। तो ऐसे करते करते इतनी बार आक्रमण किया परशुराम ने, तो जब भी आक्रमण होता था इनकी शादी हो जाती थी। तो ऐसे करते करते साढ़े तीन सौ पत्नियां हो गई। बट प्रॉब्लम क्या है कि साढ़े तीन सौ पत्नियां होने के बावजूद, इतना बड़ा साम्राज्य होने के बावजूद, सारे सैनिक, सारे राज्य होने के बावजूद उनके पास एक दिक्कत थी, एक प्रॉब्लम थी। क्या था? पुत्र नहीं है। अब एक क्षत्रिय के घर पुत्र नहीं है तो वंश कैसे आगे बढ़ेगा? तो सब कुछ है मगर फिर भी ऐसे लग रहा है कि कुछ नहीं है, खाली है बिल्कुल।
तो ऐसे ही हम सबके जीवन में भी चलता रहता है कि हमारे जीवन में सब कुछ है, मगर एक चीज की हमेशा कमी रहती है, खटकता रहता है, बस ये मिल जाए तो मैं खुश हो जाऊंगा, ये मिल जाए तो मेरा जीवन परफेक्ट हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं लेकिन किंतु बट परंतु। हमेशा एक खटकता रहता है कि बस एक चीज ये पूरा हो जाए ना मेरा, बस ये मिल जाए मेरे को, बस I will be done, I will be most happiest person in the entire universe. मगर वही एक चीज हमें मिलती नहीं है और उसी कारण हम हमेशा दुखों में कष्टों में रहते हैं। चित्रकेतु महाराज, वो तो और महान है। दशरथ महाराज की तो साढ़े तीन सौ पत्नियां हैं, चित्रकेतु महाराज की कितनी पत्नियां थी? एक करोड़। आसान नहीं है एक करोड़ पत्नियों को मेंटेन करना। एक में हालत खराब हो जाती है ना, उसको ब्रेकफास्ट कराओ, लंच कराओ, डिनर कराओ, घुमाने ले जाओ, रेस्टोरेंट पे ले जाओ, ना साड़ियाँ खिला दिलवाओ, ना जेवर दिलवाओ। Big plan actually, big project. तो एक करोड़ पत्नियों को मेंटेन कर रहे थे। सोचिए इतनी उनमें क्षमता थी, साम्राज्य कितना बड़ा होगा, धन धान्य कितना होगा, मगर प्रॉब्लम क्या है, इतना सब कुछ होने के बावजूद भी पुत्र नहीं है। लेकिन किंतु बट परंतु। हिरण्यकशिपु राजा है, वो खतरनाक राजा, भयंकर। देवी देवता उसके चरणों में आ जाते थे, गिर जाते थे, कंपन करते थे, डरते थे। हिरण्यकशिपु उसकी आवाज सुनते ही, आवाज का हुंकार सुनते ही, हुंकार छोड़िए उसकी जो भौएं हिल जाए बस, तो देवी देवता हालत खराब हो जाती थी। वो इतना हालत खराब कर रही थी उन्होंने, ऐसा भयंकर था। बस वो हल्के से भौएं हिलाता था तो वहां वरुण देव आ जाएंगे, इंद्र आ जाएंगे, है ना। सर्दी के मौसम में बरसात करनी पड़ती थी ना, गर्मी के मौसम में वहाँ पे टेम्परेचर बीस डिग्री, चार डिग्री ना, इतना मेंटेन करना पड़ता था। तो बहुत भय था हिरण्यकशिपु का, सब लोग डरते थे। मगर उस हिरण्यकशिपु की नाक में दम कर रखा था किसने? अपने ही पुत्र ने, प्रहलाद ने। घर का बेदी लंका ढाए, सही में लंका ढा दी थी, पूरे हिरण्यकशिपु की लंका ढाई हुई थी प्रहलाद महाराज ने। सोचे ततो विमुख चेतसा इंद्रियार्थ ना, प्रहलाद महाराज बोलते हैं मुझे अपने लिए चिंता नहीं है, मुझे इन जैसे लोगों के लिए जो भगवान से विमुख हो गए, इन लोगों के लिए चिंता है। नैवो द्विजे पर दुरत्यास वह तरनन्यास त्वद वीर गायन महामृत मग्न चित्ता। तो प्रहलाद महाराज बोलते हैं मेरे को अपने लिए कोई चिंता नहीं भगवान, मैं तो आपकी महिमा का गान कर रहा हूं, उसमें मग्न हूं मैं, I am fully absorbed in that. मगर चिंता है तो ऐसे मूर्ख लोगों की, मेरे पिताजी जैसे मूर्ख लोगों की, जिनकी जीवा पे आपका नाम नहीं आता है। तो सोचे ततो विमुख चेतसा, तो मैं बहुत चिंतन करता हूं ऐसे लोगों के लिए। तो प्रहलाद महाराज ने नाक में दम कर रखा था हिरण्यकशिपु के। तो सब कुछ कंट्रोल में है, मगर एक चीज वहां पे भी कंट्रोल में नहीं है। लेकिन किंतु कलयुग में हम आम खाते हैं ना, आम क्या फलों का राजा है। आम खाते हैं तो मगर खाने के बाद मजा नहीं आता। क्यों? क्योंकि पहले आम खाने लगेंगे तो उससे पहले उसकी, उसकी छिलका आ जाएगा, उसकी स्किन आ जाएगी, इतनी मोटी स्किन होती है। और फिर थोड़ा सा आम आता है, उसके बाद फिर उसकी गुठली आ जाएगी। तो ये क्या आम है ना। थोड़े समय बाद तो बस कलयुग में भगवान को, मतलब भगवान के फोटो को बस आपको आम की फोटो का भोग लगाना पड़ेगा, तो आम नजर ही नहीं आएगा, कुछ है ही नहीं उसमें ना, या तो छिलका है या गुठली है, आम है ही नहीं। तो ये है कलयुग, सब कुछ है मगर फिर भी या कुछ नहीं है ना। आम खाना है तो हाँ खाइए, जाइए आम घाट पे जाके आम खाइए। चैतन्य महाप्रभु एक बार संकीर्तन करते हुए जा रहे थे ना, वो उनकी दैनिक दिनचर्या थी ना, जैसी भोर होती थी, सुबह होती थी तो निकल पड़ते थे अपने सब भक्तों के साथ। जीव जागो जीव जागो गोरा चंद्र बोले, कोता निद्रा जाय माया पिशाची रे बोले। तो सारी निद्रा को छोड़ो, ये पिशाची है, उठो चलो हरिनाम करो। तो महाप्रभु सब, सब संगी पार्षदों के साथ हरिनाम करने निकल पड़ते थे। अब करते जा, हरिनाम करते हुए जाते जा रहे हैं, जाते जा रहे हैं, तो बड़ी दूर निकल गए। और तो सब गांव है नवद्वीप में, वहां पहुंच गए। अब थोड़े समय बाद क्या भूख लगने लगी भक्तों को। अब क्या करें, अब भूखे पेट तो भजन होता नहीं है। तो महाप्रभु सब भक्तों की मन की बात जान गए ना कि पहले अब भोजन होगा फिर भजन होगा। तो महाप्रभु ने क्या किया, उसी समय वहां पर एक आम की गुठली थी, वो गाड़ दी जमीन में, और उससे पूरा वृक्ष निकल आया। और आम का वृक्ष है, इंस्टेंट ना, वो मैंगो फ्रूटी एप्पल जूसी वो वाला नहीं है ना, इंस्टेंट वहां पे बीज बोया और वहां से आम का वृक्ष निकल आया। और बताते हैं ऐसे आम थे वो कि जिसके ना तो कोई स्किन है और ना ही कोई गुठली है। आम जनरली पेड़ पे बहुत ऊपर लटकता है, मगर ये जो आम थे बिल्कुल आपकी हाइट पे थे, मतलब एक बच्चा भी ऐसे करके तोड़ देगा। तो जितने खाने उतने खाओ, मगर वो आम अपने आप में इतना सेल्फ सफिशिएंट था कि एक खा लो बस, you will be fully satisfied. तो ये थे गौरचंद्र के आम, महाप्रभु के आम, आम के आम और गुठलियों के भी दाम, गुठली है ही नहीं उसमें। तो ये चैतन्य महाप्रभु ने आनंद दिया। मगर अभी तो हम कलयुग में हैं, तो कलयुग का आम ऐसा है ना, उसमें भी कहीं ना कहीं कुछ खटकता है। एक बार हम मायापुर गए थे और <clears throat> फिर वापसी आते हुए सब डिवोटी से रियलाइजेशन पूछा जा रहा है, साक्षात्कार पूछा जा रहा है कि कैसा लगा आपको मायापुर। कितने लोग आए आप लोग मायापुर? है ना, बहुत कम लोग आए। मायापुर वो स्थान है जो जहाँ पर चैतन्य महाप्रभु का प्राकट्य हुआ था। जैसे भगवान श्री कृष्ण का प्राकट्य कहाँ हुआ? मथुरा में, वृंदावन में। ऐसे ही चैतन्य महाप्रभु जो कलयुग के भगवान हैं, स्वयं भगवान श्री कृष्ण हैं, वो आए हैं वेस्ट बंगाल में, नवद्वीप में, मायापुर में। तो बहुत सुंदर स्थान है, जाना चाहिए एक बार तो। तो वहाँ पर नाइन आइलैंड्स है, इसलिए उसको नवद्वीप बोला जाता है। वहीं पे चैतन्य महाप्रभु ने लीलाएं करी अपनी। तो वहाँ पे एक परिक्रमा होती है, नवद्वीप मंडल परिक्रमा।
तो वहाँ जब वापस आए तो भक्तों से रिलेशन पूछ रहे हैं, तो एक डिवोटी से पूछा कैसा लगा आपको मायापुर? बोले प्रभु जी क्या बताएं, मायापुर आनंद आ गया, सब कुछ इतना बड़ा बड़ा है वहाँ पे, वहाँ का जो कैंपस है इतना बड़ा है, वहाँ की गौशाला इतनी बड़ी है, वहाँ का प्रसादम हॉल इतना बड़ा है, वहाँ के गुलाब जामुन इतने बड़े बड़े हैं, रसगुल्ले इतने बड़े बड़े हैं, और तो और वहाँ के लोगों के हृदय इतने बड़े बड़े हैं, इतने विशाल हैं। वहाँ की जो बिल्डिंग है उसको बोला जाता है लॉन्ग बिल्डिंग, पूरे एशिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग है वो। वहाँ का जो मंदिर है सबसे बड़ा मंदिर है, और वहाँ के जो विग्रह हैं, ओहो क्या बताएं उनको, है ना। राधा माधव अष्ट सखी पंचतत्व नर प्रहलाद नरसिंहा, ओ विशाल, everything is so big over there. बोले क्या बताऊं प्रभु जी, हाँ इतना आनंद आ गया, वापस जाने का मन नहीं कर रहा है, सब कुछ इतना अच्छा लगा। बस प्रभु जी एक चीज़ यहाँ पे खटक रही है, वो मज़ा नहीं आया वहाँ पे। बोले क्या अच्छा आपको मायापुर में कुछ अच्छा नहीं लगा? बोले हाँ। क्या अच्छा नहीं लगा? प्रभु जी यहाँ सब कुछ बड़ा आनंदमय था, इतना हरिनाम संकीर्तन होता था, यहाँ इतना प्रसाद मिलता था, सब इतना आनंद था। बस एक दिक्कत है कि यहाँ के जो मच्छर है ना वो काटते हैं तो बस नानी याद आ जाती है, अड्डे मोटे मोटे मच्छर लगे ने थे और हेलीकॉप्टर वर्गे, क्या करें अब। हाँ, तो काटते तो ऐसे अंदर घुस जाते, डंक मारते हैं वो। बस ये अगर ये मच्छर यहाँ से निकल जाए तो मैं तो यहीं पे रह लूँ, मुझे वापस दिल्ली नहीं जाना, यहीं पे कुटिया बना लूँगा, यहीं पे रह लूँगा, बस बस अब मच्छरों के कारण ही वापस दिल्ली जाना पड़ रहा है। तो लेकिन किंतु तो हम सबके साथ लगा रहता है, सब कुछ है मगर फिर भी खुशी नहीं है, अंदर से संतुष्टि नहीं है। वो निन्यानवे का खेल खेलते रहते हैं हम। सुना आपने निन्यानवे का खेल? बस एक और मिल जाए, सौ हो जाएंगे, फिर आई बी हैप्पी। और उस सौ के चक्कर में फाइनली वो सांप काटता निन्यानवे वाला, फिर वापस से नीचे आ जाते हैं। पहले होता था फिल इन द ब्लैंक्स, है ना, रिक्त स्थान भरे, तो हमारी हालत भी वही है, रिक्त स्थान हमेशा रह जाता है। मगर हाँ, रिक्त स्थान भरना है तो कैसे भरेगा? तो दशरथ महाराज में के जीवन में भी रिक्त स्थान था, मगर कैसे भर गया? जैसे ही श्री रामचंद्र जी आए तो सारे दुख, सारे दर्द, सारे कष्ट वो दूर हो गए। तैसे जब हम अपने जीवन में श्री रामचंद्र जी को स्वीकार करेंगे, उनको अपनाएंगे, तो हमारे जीवन में भी सारे जो कष्ट हैं, सारे फिल इन द ब्लैंक्स हैं, वो अपने आप ही, वो स्वतः ही भर जाएंगे। तो भगवान मूल है, वो स्रोत है हम सबके। और तो और ये जो नाम है Ram, Ram का मतलब ही है जो आनंद के सागर है, जो आनंद के स्रोत है। तो अगर हाँ कहीं खुशी है पूरे संसार में तो कहाँ है? केवल और केवल भगवान श्री रामचंद्र जी के चरणों में। मगर हमें इस संसार में डर लगा रहता है, हमारी इच्छाएं पूरी ना हो, हमारे परिजन कहीं हमसे दूर ना चले जाएं, ना मुझे कोई कहना दे, मुझसे कुछ छीन ना जाए, हमेशा डर लगा रहता है। तो उसका भी सॉल्यूशन देते हैं श्री रामचंद्र जी। मेरे पीछे आप दोहराइए। सकृदेव प्रपन्नो यस तवास्मीति च याचते अभयं सर्वदा तस्मै ददामि एतद् व्रतं मम।
तो श्री रामचंद्र जी स्वयं बता रहे हैं कि क्या करो, बस एक बार मुझे पुकार लो, एक बार मेरा नाम ले लो, एक बार ये बोल दो कि मैं आपका हूं। हे रामचंद्र, I am yours, मैं आपको बिलोंग करता हूं। तो एक बार ये बोलना है कि भगवान मैं इस भाव से कि भगवान सचमुच में आपका हूं, मैं आपका अंश हूं, मैं आपसे भिन्न नहीं हूं। अभी मैं आपसे भिन्न होके आ गया हूं यहां पर, ये सोच के कि मैं आपसे स्वतंत्र हूं, बट नहीं, हाँ, मैं आपका ही अंश हूं, आपके बिना मेरा कोई अस्तित्व नहीं है। तो जब इस असहाय अवस्था में हम भगवान श्री रामचंद्र जी के पास पहुंचते हैं तो भगवान क्या बोलते हैं? बोलते हैं अभयम सर्वदा तस्मै, मैं उसको अभय दे दूंगा। सक, हाँ, ये मेरा व्रत है, ददामी ये तद व्रतम ममा, this is my संकल्प। तो बहुत आसान है भगवान के पास पहुंचना, भगवान को प्रसन्न करना। क्या करना है? अपने आप को उनको देना है। इस अपने आप को हमने बहुत सारे लोगों को दिया है, बहुत सारी वस्तुओं को दिया है, मगर कहीं खुशी मिली नहीं हमें। ना पैसों में अपने आप को दे के दे दिया, ना लोगों को अपने आप को दे के दे दिया, प्रॉपर्टी में अपने आप को दे के दे दिया, बिजनेस में अपने आप को दे के दे दिया, मगर धोखा ही मिला है, हर जगह धोखा ही मिला है। मगर एक जीवन भगवान बोल रहे हैं मुझे दे दो, तो क्या दूंगा मैं आपको? अभय प्रदान करूंगा, असली खुशी मैं आपको दूंगा। तो ये है श्री रामचंद्र जी जो हमें Ram देते हैं। Ram मतलब आनंद प्रदान करते हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र भगवान की, Ram Navami महामहोत्सव की। हरे कृष्णा।